हेलो दोस्तों, आज की ये वीडियो zz plant की रिपोर्टिंग के लिए है। तो रिपोर्टिंग मुझे क्यों करनी पड़ी ये कारण जानना ज़्यादा ज़रूरी है। ये कारण ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि अचानक से गर्मी के इस भरी गर्मी में मुझे अपने zz plant की रिपोर्टिंग क्यों करनी पड़ी। तो यदि यही जो कारण मेरे प्लांट की है वही कारण आपके प्लांट की भी हो और अभी आपको नहीं पता है कि वो कारण है, तो आपके प्लांट इसी तरह से उसके पत्ते पीले हो जाएंगे और वो धीरे धीरे सूख जाएगा। तो एक तो हमारे जितने भी जो indoor plants होते हैं वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं और इतने कॉस्टली प्लांट को लगाने के बाद वो हमारे घर की ब्यूटी बढ़ाते हैं, लेकिन यदि वो सूख जाते हैं तो एक गार्डनर होने के नाते दुख तो होता है और साथ ही साथ मनी का लॉस भी होता है। तो हमें ये ध्यान रखना पड़ेगा कि जब हम फ्लावर के प्लांट पर ध्यान दे रहे हैं, फ्रूट के प्लांट पर ध्यान दे रहे हैं, वैसे समय में इंडोर प्लांट पर ध्यान नहीं देने के कारण ये जो गर्मी का समय है, ये जो परेशानी है वो गर्मी के दिनों में ही आती है। देखिए दोस्तों, जब मैंने इस पीले वाले जिसके पत्ते पीले हो रहे थे उस प्लांट की मिट्टी को निकाल कर देखा तो देखा कि इसमें ढेर सारी चींटियाँ लगी हुई है। दिख रहा है ना आपको, ये सारी चींटियाँ मिट्टी पर चल रही है। एक प्लांट तो मेरा बिल्कुल ठीक था जिसके पत्ते हरे हरे हैं, लेकिन दूसरा वाला जो छोटा सा प्लांट था उसके पत्ते पीले पड़ रहे थे और उनकी ग्रोथ भी रुकी हुई थी। तो मुझे ऐसा लगा कि कुछ ना कुछ तो परेशानी है, तभी मेरे प्लांट जो है वो इस तरह से पीले पीले हो रहे हैं। तो मैंने दोनों प्लांटर की मिट्टी निकाल ली, यह जानने के लिए कि कहीं दूसरे में भी तो कीड़े नहीं लगे हैं या फिर किसी तरह की चींटी वगैरह नहीं लगे हैं। देखिए चींटियाँ कितनी ज़्यादा होती है, तो इसका कारण ये होता है कि गर्मी के दिनों में जब तेज़ गर्मी पड़ती है तो ये चींटियाँ जो है वो ठंडक ढूंढने के लिए मिट्टी में चली जाती है, क्योंकि मिट्टी में मॉइस्ट बना रहता है, मॉइस्चर रहता है और मिट्टी ठंडी भी होती है। और ख़ासकर ये जो प्लांटर हैं, ये जो प्लांट है वो घर के अंदर रखे रहते हैं, इंडोर प्लांट है, तो वैसे भी इनकी मिट्टी काफ़ी ठंडी होती है। तो ठंडक ढूंढने के लिए ये चींटियाँ मिट्टी के अंदर गमले में चली जाती हैं और धीरे धीरे वो फैमिली ही नहीं पूरा कुनबा बसा लेती है। वहीं पर वो अंडे देती है और धीरे धीरे इतनी सारी चींटियाँ हो जाती है कि वो फिर हमारे प्लांट को ख़राब कर देते हैं। तो दोनों प्लांटर में से प्लांट को मैंने निकाल लिया, सारी मिट्टी मैंने अलग कर दी और ध्यान से देखा कि कहीं इनमें कोई और फंगस तो नहीं लगा हुआ है। तो जो दोनों प्लांट थे उसमें कोई फंगस नहीं था, मेरा बिल्कुल दोनों हेल्दी थे। लेकिन बस एक की मेरी ये जो ऑरेंज वाला प्लांटर है, छोटा है, इसमें मेरे बहुत सारी चींटियाँ लगी हुई थी। तो अब देखिए आपको अभी भी दिख रहा होगा कि कितनी सारी लाल लाल चींटियाँ घूम रही हैं। और ये जो चींटियाँ होती हैं बहुत ही खतरनाक होती हैं, इतने सारे इसमें अंडे दे देती है। देखिए इनके सारे एग जो है वो वाइट वाइट दिख रहे हैं और उसके बाद बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई हो जाती हैं, तो धीरे धीरे इनकी जड़ों को खा जाती है और फिर हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है। तो ये ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि इंडोर प्लांट में ही ये ज़्यादातर लगते हैं। जो आउटडोर होते हैं वो तो धूप में रखे होते हैं, तो धूप में चींटियाँ नहीं लगती है, लेकिन जो इंडोर रखे रहते हैं, ठंडे में रहते हैं, ठंडक मिलती रहती है, तो चींटियाँ भी बेचारी क्या करे, इतनी गर्मी में वो भी ठंडक ढूंढने के लिए गमले के अंदर चली जाती हैं, मिट्टी में छुप जाती हैं। तो अब इस मिट्टी का तो मैं आज यूज़ नहीं कर सकती हूँ, तो इस मिट्टी को मैं पूरी तरह से धूप में रख देती हूँ, क्योंकि कम से कम एक दिन में छः से सात घंटे की तेज़ धूप इन्हें लगेगी, तब जा कर के इनसे ये जो चींटियाँ हटेंगी और इनके जो इनमें एग हैं वो हटेंगे, वो नष्ट हो जाएंगे। तो पूरी तरह से इन्हें मैंने धूप में डाल दिया है। तेज़ धूप है, वैसे भी सूरज की गर्मी में कितने भी कीटाणुओं को नष्ट करने की क्षमता होती है, सूरज की किरणें की जो रेज होती है उससे वो नष्ट हो जाते हैं। तो पूरी तरह से मैंने मिट्टी को एक सार करके फैला दिया ताकि जो भी इनमें यदि इसके अलावे भी कुछ फंगस वगैरह हो तो वो भी नष्ट हो जाए। बाद में मैं किसी और गमले के लिए, किसी और प्लांट के लिए इस मिट्टी को यूज़ कर लूँगी। तब तक ये मिट्टी रिचार्ज हो जाएगी और इसके अंदर के जितने भी पेस्ट हैं या चींटियाँ हैं वो हट जाएगी। तो इसे बहरहाल मैंने अपने आंगन में फैला दिया है, अच्छी तरह से धूप में डाल दिया है, तो पूरे दिन की धूप लग जाएगी तो ठीक हो जाएगी। अब मुझे इस प्लांट को रिपोर्ट तो करना है, ऐसे तो छोड़ नहीं सकते हैं। तो इसे रिपोर्टिंग करने से पहले मैं अच्छी तरह इनकी जड़ों को, इनके बल्ब जो है राइजोम, इसे मैं अच्छी तरह से देख ले रही हूँ कि कहीं इसमें कोई फंगस तो नहीं लगा है। तो दोस्तों ऐसे ही हमें हमेशा चेक करते रहना होगा अपने प्लांट्स को, क्योंकि ज़रा भी अनदेखा हो जाता तो होता है तो हमारे प्लांट्स ख़राब होने लगते हैं। तो गार्डनिंग करना अच्छा तो लगता है, लेकिन काफ़ी मेहनत वाली भी चीज़ होती है। देखिए बाकी को तो मैंने अलग नहीं किया, लेकिन एक छोटा सा प्लांट और अलग हो गया है तो उसे मैं अलग प्लांटर में लगा दूंगी। तो अब इसके लिए मिट्टी बनानी है, क्योंकि सबसे पहले इनकी मिट्टी तो हट गई है। तो इनकी जो मैं मिट्टी बनाऊंगी वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि इनकी मिट्टी बहुत ही भुरभुरी होनी चाहिए, बहुत ही हल्की होनी चाहिए मिट्टी, क्योंकि इनके लिए हार्ड मिट्टी होगी तो इनमें इनका जो राइजोम है वो काफ़ी पानी से भरा हुआ है, तो इसमें ज़्यादा पानी होने से वो फंगस लग जाता है और पानी से वो सड़ भी जाता है। तो हमें बहुत ही हल्की भुरभुरी मिट्टी लानी है। तो सबसे पहले इसमें डालना है हल्दी, क्योंकि हल्दी जो होता है वो एंटी फंगल होता है, एंटी बैक्टीरियल होता है, तो इसे हमें मिट्टी में ज़रूर मिलाना चाहिए। यदि आपके पास कोई फंगिसाइड नहीं हो तो आप हल्दी को मिला लीजिए। दूसरा चीज़ है इसमें बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा जो है फंगिसाइड का काम करता है और साथ ही साथ ये पौधों को नई जान देता है, उनकी जड़ों को बढ़ाता है। पौधों यदि पत्ते पर आप स्प्रे करते हैं तो पत्तों में चमक आ जाती है। तो कई तरह के कीटनाशक का भी ये काम करता है, तो इसलिए इसे मैंने भी एक टीस्पून ले लिया है ताकि मिट्टी में, खासकर गर्मी के दिनों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा असरकारी होता है। तो ऐसे भी आप स्प्रे बॉटल में डाल करके और इसे स्प्रे करते हैं पेड़ पौधों पर, तो पेड़ पौधों में एक नई जान आ जाती है और उनकी ग्रोथ भी अच्छी हो जाती है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक टीस्पून वो ले लिया है। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर पोटेशियम, पोटाश ले लिया है, जो कि ग्रैन्यूल के शक्ल में है, कि उसमें फॉर्म में है, और ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है। तो जो पोटाश होता है वो किसी भी पौधे की जड़ों को बहुत अच्छे से बढ़ने में मदद करता है। वैसे तो फल फूलों के लिए होता है, लेकिन इसमें मैंने डाल दिया ताकि मिट्टी और अच्छी हो जाए। और उसके बाद मैंने दो चम्मच लिए हैं इसमें, यानी कि दो मुट्ठी लिया है ये नीम की खली। देखिए ये नीम की खली जो है वो बिल्कुल ओरिजिनल है, है क्योंकि यहाँ जब हम नर्सरी से लेकर आते हैं, लोकल नर्सरी से, तो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होता है और इतना सूखा हुआ होता है, उसमें कोई सेंट नहीं होता, कोई उसकी महक नहीं होती। जबकि ये जो मैं ली हूँ ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया था, तो बहुत अच्छी इसमें खुशबू है। उसके बाद एक चम्मच मैंने, आधा चम्मच मैंने ले लिया है मैग्नीशियम, यानी कि एप्सम सॉल्ट।
और उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया ट्राइकोडर्मा फंगिसाइड। तो ट्राइकोडर्मा फंगिसाइड यदि आपके पास साफ़ है तो आप साफ भी डाल सकते हैं। मेरे पास साफ भी है और ट्राइकोडर्मा भी है। तो ट्राइकोडर्मा मैंने इसलिए लिया कि शायद इसमें कहीं कुछ फंगस का कुछ अंश रह गया हो, तो ट्राइकोडर्मा जो है वो बुरे बैड फंगस को मार देता है, नष्ट कर देता है और गुड फंगस को वो जनरेट करता है। तो इसलिए मैंने इसमें ट्राइकोडर्मा ये लिया है। और इन सबको अब मैं इसमें मिट्टी में मिला देती हूँ, क्योंकि ये सब मिलाने के बाद मेरी मिट्टी इतनी अच्छी हो जाएगी कि उसमें मेरे जो प्लांट है वो बहुत अच्छे से ग्रोथ कर पाएंगे। तो यहाँ देखिए इन सबको लेकर के मैंने मिट्टी में अब मिला दिया है। मिट्टी को उसके पहले मैंने मिट्टी में मिला मैं मिला चुकी हूँ। मिट्टी के में जो है वो थोड़े से रेत मिले हुए हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने वर्मी कंपोस्ट ले लिया तीन मुट्ठी। वैसे इसमें पहले से वर्मी कंपोस्ट मिले हुए थे। ये पॉप जो है, जो मिट्टी मेरी रखी हुई वो थोड़ी सी आधी बनी हुई मिट्टी थी, उसमें मैंने थोड़ा सा और ये सारी चीज़ें मिला दी ताकि मेरे प्लांट को कोई तकलीफ, कोई दिक्कत नहीं हो, मेरे प्लांट अच्छे से चले। तो इस तरह से करके उसके बाद पूरे प्लांट को हमें पूरी मिट्टी को हमें अच्छे से मिला देना। कुछ पत्ते वगैरह थे जो कि मैंने मिलाए थे इसमें, जो मैं बनाती हूँ घर में लीफ कंपोस्ट, तो उसी के कुछ अंश इसमें रह गए थे। तो आप चाहे तो हटा भी सकते हैं और नहीं तो रख भी सकते हैं। वैसे तो कहा जाता है जिसमें राइजोम होते हैं, जो बल्ब वाले प्लांट होते हैं, उसमें पत्तों की खाद नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि पत्तों की खाद में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है तो वे उनके बल्ब को गला सकते हैं मॉइस्चर ज़्यादा होल्ड करने के कारण। और ये जो zz plant है इसमें पानी कम होना चाहिए, तो इसलिए इन पत्तों को मैं चुन करके हटा दे रही हूँ। आप भी चाहे तो हटा दे, वैसे दो चार रहेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, वो फर्टिलाइज़र बन जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों को हम दोस्तों इन्हें मिला देना। तो इन्हें अच्छी तरह से ऐसे ही मिला देना है, मिला करके, ताकि सारे जो हमने इंग्रेडिएंट डाले हैं वो अच्छे तरह से मिक्स हो जाएं। उसके बाद हमें इसे भर देना है अपने प्लांटर में। देखिए प्लांटर में नीचे जो होल था उसके ऊपर मैंने ठीकरा रख दिया है और मिट्टी को दबा दबा कर उसमें डालना है ताकि मिट्टी में कोई एयर गैप नहीं रहे। और उसके बाद इस तरह से बिठा करके मैंने दो बल्ब जो इसमें थे उसे मैंने रहने दिया है। एक छोटा वाला बल्ब इससे अलग हो गया तो मैंने उसे हटा दिया ताकि मैं दूसरे में डाल सकूं। तो दोनों प्लांटर में इसी तरह से मैंने भर करके अच्छे से दबा दबा करके अपने जो मेरे पुराने प्लांट थे, ये तो प्लांट बिल्कुल सही था लेकिन मैंने चेक करने के लिए इसे भी निकाल दिया था। देखिए इसमें एक नया शूट फिर से निकल रहा है, दो तीन इसमें नीचे में भी हैं वो निकल रहे हैं, तो इसे भी मैंने अच्छे से लगा दिया ताकि अच्छे से मेरे प्लांट लग सके। और एक और जो छोटा सा बचा हुआ था उसे भी मैंने एक छोटे से प्लांटर में लगा दिया। तो इसी तरह से दोस्तों आपको भी चेक करते रहना है अपने जो indoorplants है ताकि आपके indoorplants ख़राब नहीं हो। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। बस चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अब मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक मेरे साथ बने रहें और इसी तरह से अपने indoorplants का ख्याल रखते रहें, उनकी देखभाल करते रहें, उन्हें चेक करते रहें कि कहीं उनमें कोई पेस्ट तो नहीं लगा है, उनमें चींटियाँ तो नहीं लगी है, क्योंकि इन दिनों गर्मी के दिनों में चींटियों का प्रकोप बहुत ज़्यादा होता है। और ये चींटियाँ सिर्फ चींटियाँ देखने की।
और ये चींटियाँ सिर्फ देखने की ही चींटियाँ होती है, वैसे वो बहुत खतरनाक होती है।
क्योंकि एक बार जब प्लांट में लग जाती है तो पूरे प्लांट को ही खा जाती है। तो देखिए दोस्तों, मैंने जो मिट्टी बनाई थी वो मिट्टी कितनी पोरस है। मतलब हाथ में आपको चेक कर लेना है कि मिट्टी हमारी ऐसी ही होनी चाहिए कि जब हम मुट्ठी बांधे तो वो खुल जाए, वो मुट्ठी बंद नहीं पाए। तो ऐसी ही हल्की मिट्टी होनी चाहिए। और ऐसे ही उसके लास्ट में फिर आप इसमें पानी भी डाल दें। पानी इतना मत डालें कि पानी बहुत ज़्यादा हो जाए, क्योंकि ऑलरेडी इनके राइजोम में इतना पानी होता है कि यदि ज़्यादा ऊपर से पानी डाल देंगे तो वो बहुत ज़्यादा पानी होल्ड करने के कारण ये इनके राइजोम गल जाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय।